Hello friends, welcome to FSC channel. दोस्तों एफएससी चैनल में आपका स्वागत करता हूं। और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे समीक्षा अधिकारी के भर्ती के बारे में। और साथ ही दोस्तों यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड सारी अपडेट मिलती रहेंगे। तो दोस्तों जल्द ही समीक्षा अधिकारी के एक सौ तिहत्तर पदों पर भर्ती आने वाली है और ये 2020 की वैकेंसी होगी। हालांकि अभी कब तक ये विज्ञापन आएगा इसका कोई निश्चित डेट तय नहीं हुआ है, लेकिन एक सौ तिहत्तर पदों पे ये भर्ती जल्द आपको देखने को मिलेगी। लेकिन दोस्तों एक बात याद करिए कि इसमें कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे पदों का विवरण दिया है और इसके पहले भी जो भी स्टूडेंट इसके बारे में जानते हैं उनको लिए कोई नई बात नहीं है, लेकिन जो नए स्टूडेंट होंगे जिनका स्नातक कंप्लीट हुआ होगा उनके लिए ये जान लें कि यदि समीक्षा अधिकारी के लिए आपको अप्लाई करना है तो आपको स्नातक की डिग्री होनी चाहिए। साथ ही प्री होता है और आपका मेंस होता है जिसमें रिटन एग्जाम होते हैं और एस्से और लेटर से रिलेटेड आपके पेपर होते हैं। सहायक समीक्षा अधिकारी की बात करें, इसमें दोस्तों आपको 105 पोस्ट आएंगे। हो सकता है कि पोस्ट इंक्रीज भी हो जाए, डिक्रीज होने के कम चांसेस होते हैं। तो इसमें आपको ग्रेजुएशन के साथ ओ लेवल की डिग्री होनी चाहिए। दोस्तों मामला यहीं पे बिगड़ता है क्योंकि ओ लेवल क्या है, ये सीट खाली चली जाती है। स्नातक के साथ ओ लेवल बहुत ऐसे कम ही स्टूडेंट हैं जिनके पास है, और जिनके पास ओ लेवल है वो लोग बहुत ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो कंपटीटर नहीं होते हैं। ओ लेवल तो कर लिए हैं, लेकिन यदि कंपटीशन की बात करें और इस तरह के पोस्ट की एग्ज़ाम्स की तैयारी की बात करें तो उनके अंदर क्या है कि वो तैयारी नहीं करते हैं, तो इस वजह से उनका रिटर्न क्लियर नहीं हो पाता है। तो यदि आप कंपटीटर हैं और ओ लेवल अभी तक नहीं किए हैं तो मैंने इसके पहले ही वीडियो, कल ही वीडियो बनाया था कि ओ लेवल और ट्रिपल सी के लिए कहाँ पे ज़रूरत पड़ती है उसकी योग्यता के लिए और कौन-कौन से आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो अब तो वैसे ओ लेवल सभी स्टूडेंट कर रहे हैं और बहुत ऐसे भी स्टूडेंट हैं जो कंप्लीट भी कर चुके हैं और अप्लाई भी किए हैं। तो यदि आप ओ लेवल नहीं किए हैं तो ओ लेवल कर लीजिए और रिटन एग्ज़ाम निकालने के बाद आपका ओ लेवल मांगता है, ये कंपलसरी है, और उसके बाद आपका टाइपिंग होता है। तो यही बात है, यदि किसी के पास ओ लेवल है तो उनका रिटर्न नहीं निकलता है और जिनका रिटर्न निकलता है तो उनके पास ओ लेवल की डिग्री नहीं होती है। तो ये पोस्ट क्या है, आपका रिक्त चला जाता है। समीक्षा अधिकारी लेखा की बात करें, पोस्ट तो कम है, लेकिन क्या है कि इसका कैटेगरी आपको बैचलर ऑफ कॉमर्स होना चाहिए या फिर उसके समकक्ष जो मांगा है यहाँ पे वो तो नोटिफिकेशन में ही बताएगा, लेकिन आपको बीकॉम होना चाहिए स्नातक में। अपर निजी सचिव के 21 पोस्ट देखने को मिल सकते हैं, जिसमें स्नातक के साथ आपको ट्रिपल सी की डिग्री होनी चाहिए। तो आप इसके पहले वाली वीडियो को हमारे जाकर प्लेलिस्ट में देख सकते हैं, वैकेंसी डिटेल्स में, उसमें ओ लेवल और ट्रिपल सी के बारे में मैंने अच्छे तरह से बताया है कि कहाँ कहाँ पे इसकी किस भर्ती में ज़रूरत पड़ती है।
तो एक सौ तिहत्तर पदों पर ये भर्ती जल्द आ सकती है और 2020 की समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी की ये पोस्ट होंगे। तो दोस्तों, आप अपनी तैयारी तेज कर दें और यहाँ पे बात करें, जैसा कि सीएम जी हमारे जो आदेश दे रहे हैं उनका पालन तो बहुत कम ही होता है, लेकिन यहाँ पे देखिए लोक सेवा आयोग अब इन खाली पदों पे भर्ती के लिए योग्यता के आधार पर विज्ञापन निकालते हुए भर्तियाँ करेगा। अब यहाँ पे देखिए बता रहा है, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के निर्देश के आधार पर खाली पदों पर भर्तियाँ छह माह के अंदर की जानी है। छह माह के अंदर की जानी है, ऐसा संभव तो नहीं लगता है मुझे। हालाँकि आपकी क्या राय है आप कमेंट बॉक्स में भी बता सकते हैं, लेकिन यदि एक साल के अंदर भी कंप्लीट करवाते हैं तो भी बहुत बड़ी बात है। इतनी जॉब क्राइसिस है, ये तो कम हो जाएगा। तो अंत में दोस्तों यही मैं कहना चाहूँगा कि आप अपनी तैयारी ज़ोर शोर से करते रहिए और आप देख रहे हैं कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग अपने कार्य को लेकर ज़्यादा एक्टिव है, तो वैकेंसी आ सकती है और कंप्लीट भी बहुत जल्दी करवाया जा सकता है। आप भी एक्टिव हो जाइए और अभी तक जो समय बीता है, जैसा कि भर्तियां इतनी लेट हुई हैं, रिजल्ट लेट आ रहे हैं, तो अब हो सकता है कि एक्टिव हो जाए गवर्नमेंट और जॉब पे सारी क्राइसिस दूर दूर करे। तो आज की वीडियो दोस्तों यहीं पे समाप्त होती है। इससे रिलेटेड आपके मन में कोई सवाल होगा तो आप कमेंट बॉक्स में भी पूछ सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद। Take care, bye bye.